So hey everyone, this is kd Kunal and this is the Toyota Urban Cruiser Hyryder। ये इसका एस वेरिएंट है जो कि नियो ड्राइव के साथ है। काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी हो जाता है एंड कंप्लीट वॉक राउंड करने वाले हैं हम इसका एंड सारी डिटेल्स इसमें कवर होने वाली हैं। फुल डिटेल वीडियो होने वाला है, एंड तक बने रहें। तो की फॉब की बात करें तो कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जहां आपको लॉक अनलॉक का वही कंट्रोल देखने को मिलेंगे नॉर्मल। एंड बोनेट की मैं बात करूँ तो स्लोपी सा मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको टर्न सिग्नल्स प्लस इसके DRLs जो हैं यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हो आप chrome treatment and upper grille जो है आपकी पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट में दी हुई है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, मतलब ग्लॉसी ब्लैक में टोयोटा का लोगो सेंटर में आपको देखने को मिल जाएगा नई फिनिश के साथ। नीचे भी आपको पियानो ब्लैक फिनिश में मिलती है जो लोअर ग्रिल है वो, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। वो बाकी ये देख रहे हो आप थोड़ा थोड़ा कवर है, बाकी इसमें ओपन एरिया भी रखा गया है। यहाँ पे प्रोजेक्टर्स ऑफर कर दिए जाते हैं, ये देख सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट देखने को मिल जाती है एंड चारों तरफ जो है पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट दिया हुआ है, तो ये काफ़ी चीज़ें जो है बढ़िया लगती हैं। एंड नीचे वाले ये देख रहे हो, ये ग्रेइश सा कलर आपको दिया जाता है यहाँ पे जस्ट इसके नीचे, तो ये काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। बाकी यहाँ पे आपको वाइपर्स एंड गाड़ी की अगर मैं लेंथ की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 4365 mm की लेंथ मिल जाती है। विड्थ गाड़ी में 1795 mm की मिल जाती है। बात कर लेते हैं टायर साइज़ की, तो 17 इंचेस के आपको टायर साइज़ मिलते हैं। स्टील रिम व्हील ऑफर कर दिया जाता है, जैसा कि आप अभी मेरे सामने देख रहे हो। यहाँ पे 17 इंचेस में आपको साइड के जो है व्हील्स जो आपको दे दिए जाते हैं। टर्न इंडिकेटर्स आपके ORVM पर है and body colour ORVMs with body colour. यहाँ पे door handles and request sensor भी दिया जाता है भाई, driver and co driver side, तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। ऊपर आपको एक शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। एंड गाड़ी का टर्निंग रेडियस जो है वो 5.4 मीटर्स मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की अगर बात कर लें तो वो यहाँ पे 45 लीटर्स की रहने वाली है। तो गाड़ी कंप्लीट यार काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छी लगती है। सराउंडिंग में देखो मतलब इसके मतलब लुक काफ़ी बल्कि बल्कि आता है। पीछे इसमें वाइपर तो नहीं मिलता है क्योंकि ये एस वेरिएंट है। यहाँ पे देख रहे हो ना, डिफॉगर दिए जाते हैं बट वाइपर नहीं दिया जाता। पीछे आपको हाई मोड स्टॉप लैम्प मिल जाता है, मतलब गाड़ी में पीछे ओनली वाइपर नहीं मिलता और सारे फीचर्स जो हैं वो आपके कवर हो जाते हैं। यहाँ पे LED आपको टेल लाइट्स मिल जाती हैं। यहाँ पे सिल्वर ट्रीटमेंट, मतलब ये ग्रेश ट्रीटमेंट आप देख रहे हो यहाँ पे सेंटर में। एंड ये टोयोटा का लोगो आपको सेंटर में देखने को मिल जाएगा। पूरा फाइबर में रहने वाला ये पीछे वाला ये आप देख रहे हो ये कलर कॉम्बिनेशंस। यहाँ पे urban cruiser hyryder की बेसिंग मिल जाती है। यहाँ पे parking light, reverse light, reflector वगैरह सारी कुछ चीज़ें। एंड कैमरा आपको जस्ट नंबर प्लेट के ऊपर मिलता है। नीचे वाली जो है बम्पर आपको ये सेम टू सेम आगे वाले की तरह मिलता है, मतलब आपको ग्रेश फिनिश में ये एस वेरिएंट है तो आपको बेसिंग एंड न्यू ड्राइव की भी बेसिंग मिल जाती है। यहाँ पे देखो कैमरा आपको दे दिया जाता है। बाकी डोर को मैं ओपन करके बात कर दूँ तो भाई इसके टेल गेट जो है काफ़ी बढ़िया ओपन होता है।
एंड पार्शियल ट्रे ऑफर कर दी जाती है आपको। एंड 373 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है विथ लगेज लैम्प एंड यहाँ पे एक 12V port भी दिया गया है। बाकी यहाँ पे व्हील कवर्स रखे गए हैं गाड़ी के एंड टूल्स, मतलब जो है टूल्स एंड स्पेयर व्हील आपको यहाँ पे नीचे देखने को जो है मिल जाता है। तो मतलब सारे कुछ फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं गाड़ी में। एंड ये वेरिएंट भी काफ़ी बढ़िया हो जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस गाड़ी में 210 mm का मिल जाता है, मतलब काफ़ी ज़्यादा वो भी बढ़िया दिया गया है आपको। व्हील बेस की अगर मैं बात कर लूँ तो 2600 mm का। बाकी ये है ड्राइवर साइड डोर, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर देखने को मिल जाता है। इसको अनलॉक करके बात करते हैं तो ये देखो भाई, ज़्यादा ओपन नहीं कर पाएंगे, साइड में एक और गाड़ी रखी गई है। यहाँ पे फैब्रिक में सॉफ्टनेस मिल जाता है आपको, नीचे बोतल होल्डर आपको मिल जाता है। एंड ये देखो काफ़ी बढ़िया जो है चीज़ें हैं, पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स एंड यहाँ पे सिल्वर ट्रीटमेंट आप देख रहे हो यहाँ पे। एंड इंटीरियर के जो डोर हैंडल्स हैं वो आपको क्रोम ट्रीटमेंट में ही दिए गए हैं। यहाँ पे सारे ORVMs वगैरह के कंट्रोल्स आपको वही आपको एज यूजुअल देखने को मिल जाएंगे। एंड ये सीट जो है वो आपको हाइट एडजस्टेबल मिलती है ड्राइवर साइड एंड फैब्रिक में मिलती है, कोई भी लेदरेट मतलब यूज़ नहीं हुआ है सीट्स पे। यहाँ पे आपको मिल जाते हैं 3-3 पैडल्स, क्योंकि ये मैनुअल वेरिएंट है तो ऑब्वियसली यहाँ पे आपको बोनेट एंड फ्यूल कैप का ऑप्शन मिल जाता है ओपन करने के लिए। यहाँ पे आपको डमी मतलब बटन आप आफ्टर मार्केट जब भी कुछ इंस्टॉल करवाएं तो लगवा सकते हो। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है भाई इस वेरिएंट में, और क्या चाहिए यार। एंड यहाँ पे सारे के सारे मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स आपको स्टीयरिंग व्हील तक पे मिल जाते हैं यार। यहाँ पे मैं इग्निशन स्टार्ट करके बात करूँ तो ये देखो यार, मतलब काफ़ी सारी जो है इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे शो कर देगा इजीली। मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकंड यार। यहाँ पे सबसे पहले देखो आपको सारे कुछ कंट्रोल्स दिए जाते हैं, मतलब जो भी डोर के ओपन होने की वार्निंग वगैरह, मतलब ये तो नॉर्मल चीज़ें हो गई।
Good afternoon. Fuel level is low.
बाकी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं यार, एक सेकंड मैं आपको गाड़ी को स्टार्ट करके बताता हूँ। तो ये देखो भाई अभी गाड़ी स्टार्ट है, RPM आप देख सकते हो।
Fuel level is low. Please fill the tank.
तो मतलब जब स्टार्ट करोगे ना आप गाड़ी तो आपकी जो गाड़ी ना बिल्कुल साइलेंट रहती है, मतलब कोई भी मतलब फालतू की आवाज़ करती ही नहीं है भाई गाड़ी। एंड इसमें जो मल्टीमीडियाज़ के कंट्रोल्स हैं आप देख सकते हो, स्टीयरिंग व्हील पे क्रूज कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं, tilt plus telescopic both adjustment के साथ आपका स्टीयरिंग व्हील आता है यार। यहाँ पे वाइपर्स के कंट्रोल्स एंड यहाँ पे आपको हेडलैम्प्स के कंट्रोल्स जो हैं वो मिल जाते हैं।
Fuel level is low. Please fill the tank immediately.
220 तक आपकी Speed marking and 8000 तक RPM marking मिल जाती है। इंफोटेनमेंट की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे Android Auto and Apple CarPlay मिल जाता है, 7 इंचेस का दिया जाता है। वही आपका टच रिस्पॉन्स काफ़ी बढ़िया है एंड 4 नंबर ऑफ स्पीकर्स आपके मिल जाते हैं इस इंफोटेनमेंट के साथ। तो मतलब म्यूज़िक सिस्टम आप इसको बोल सकते हैं, इसका ठीक ठाक म्यूज़िक सिस्टम रहने वाला है। बाकी नीचे आपको मिलता है भाई हज़ार लैम्प का बटन यहाँ पे देखने के लिए एंड मैट ब्लैक ट्रीटमेंट रखा गया है काफ़ी सारा। एंड यहाँ पे मिलता है आपको ऑटोमेटिक AC traction control का बटन मिल जाता है नीचे। यहाँ पे कुछ स्पेस, चार्जिंग पोर्ट्स, यहाँ पे 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स आपको मिलता है।
एंड काफ़ी पावरफुल है, मतलब मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, एंड तक वीडियो वॉच करते रहें। एंड इसमें की ज़रूर से आपको एक छोटी सी मिलती है, बट बाकी सारे फीचर्स तो गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। मैनुअल हैंड ब्रेक मिल जाती है, आर्म रेस्ट मिल जाता है, प्रॉपर एक लेदर रेट, मतलब बढ़िया एकदम मस्त तरीके से आपका डिज़ाइन है सारा कुछ। यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है इस वेरिएंट में, तभी तो मैंने बोला था पहले ही ये वेरिएंट काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। एंड यहाँ पे IRVM D-night manually adjustment के साथ मिलता है। और ये देख रहे हो यहाँ पे भी मिरर, यहाँ पे सॉफ्ट फोल्ड के साथ handle bar and glove box में काफ़ी सारा स्पेस है। ये सिल्वर ट्रीटमेंट आप देख रहे हैं यहाँ पे डैशबोर्ड पे, मतलब तो कलर कॉम्बिनेशंस भी गाड़ी में काफ़ी बढ़िया बढ़िया यूज़ हुए हैं। बाकी आपको अगर इसके सारे के सारे फीचर्स चाहिए, मतलब फुली हाइब्रिड कार चाहिए अगर आपको, तो आप इसके टॉप मॉडल पर जा सकते हो। उसकी वीडियो भी मेरे चैनल पर डली हुई है, ज़रूर से जाके वॉच करें। एंड मैं पीछे जाके दिखाता हूँ एक सेकेंड आपको, तो एक सेकेंड यार खोलने दो। ये देखो भाई, ये आपका पीछे वाला डोर जहाँ पे फुली ब्लैक कलर एंड ये सिल्वर ट्रीटमेंट यूज़ किया गया है कंपनी की तरफ से। एंड ये ग्लॉसी मतलब आपको क्रोम ट्रीटमेंट में इंटीरियर के डोर हैंडल्स, बाकी ये सॉफ्ट टच आपको फैब्रिक में मिलता है। एंड स्पेस वाइज ना गाड़ी काफ़ी अमेजिंग है, आप खुद देखो। पीछे आपको AC vents मिल जाते हैं, चार्जिंग पोर्ट्स मिल जाते हैं टाइप सी। एंड ये है आगे का इंटीरियर जो कि कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। मतलब टोयोटा की गाड़ी तो काफ़ी ज़्यादा रिलायबल होती भी हैं। एंड यहाँ पे हेडरेस्ट सारे के सारे एडजस्टेबल, पीछे आपको ये लाइट्स देखने को मिल जाएंगी। एंड काफ़ी बढ़िया है, मतलब स्पेस वाइज भी गाड़ी मुझे काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगी। मतलब मैं बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबली लॉन्ग जर्नीज़ भी ट्रैवल कर सकता हूँ, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। बाकी इस गाड़ी की मैं माइलेज की बात करूँ ना, तो इसमें आपको 21.12 kmpl का माइलेज मिलेगा एंड रेंज 950 किलोमीटर तक की मिल जाएगी, तो ये काफ़ी बढ़िया बात हो जाती है। एंड इंजन की बात कर लूँ तो भाई 1500 सीसी का यानी कि 1462 सीसी का इंजन मिल जाता है, 4 सिलेंडर इंजन मिल जाता है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 102 bhp and torque 136 Nm कुछ का दे देता है। तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया व्हीकल है। जो भी आपके डाउट्स हों कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करें। एंड इसके और भी आप अगर आपको वीडियो देखनी हो और वेरिएंट्स की, तो ज़रूर से आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को। एंड मैं आपको इसकी एक्सेलरेशन बताऊं 0 to 100 का, तो भाई वो काफ़ी बढ़िया है। 12.4 सेकंड में आपकी 100 की स्पीड पकड़ लेती है, तो मतलब गाड़ी काफ़ी बढ़िया है। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताएं।